आसलांवलीकूम डियर स्टुनेंट्स आज के लسञन में हम पेरेमेटरिक टैब के उपर डिस्कस करेंगे पेरेमेटरिक टैब में आज हम जिओमेटरिक छो है, तो, पैनल पर डिसकस करेंगे तो हम होग और एंशर पे तक्रीपार पर कंप्लीट काम कर चूके और इसके लावा हम जो है तो इन्वेट्स पे भी हमने तक्रिवां काम कर लिए सारा त्यूंकि इस सारी चीज़ें आपके पास सोम में भी थी अपस यह सारी चीज़ें थी तो इस पर भी हमने काम किये जेृट्स के लिएर्ट्स के आथकी बाद द्यूंकि उन्वें द्यूंकि नियुकि नियुकुलत बाकर दीचि़हें पिर हम project अपने design का में start कर लोगी तो parametric view में सबसे पहले आपके पास पैनल है इसके ओपर discuss करते हैं यह क्या होता है तो इसके लिए मैं एक for example सबसे पहले एक line draw करता हूं जहां से यहां बेक लेरी हो और एक line में दुबारा से और लाइन देता हूं उसको भी फिल्कुल यहां फिस तरह ले देता हूं सबसे पहले आपके पास यहां पर जो option है वह आपके पास consistent का function नहीं होता है कि आप जो आप जितनी भी line है इंस line को आप जो है इसके midpoint एक line को दूसरी के midpoint में एक किसी भी point में आप एड़ करना चाहें उसको add कर सकते हैं तो उसके लिए क्या है कि मैं यहां पर क्लिक करता हूं first line को मैंने क्लिक किया और यहां से दूसरी line को मैंने क्लिक किया तो अब यहां पर देखें तो यह बिल्कुल mid में यहां पर आ गया इसके इसी तरह अगर आप चाहते हैं नहीं आप संटर में में पॉइंट को मैंने क्लिक किया और इसके भी में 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 क्लिक किया तो अब देके में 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 तसरे ऐंडपाइन को में मैं में अगर आप एक के end और दुस्ते के mid को जोड़ना चाहरे है जैसे कि मैं इसके mid के साथ इसका end point जोड़ना चाहरा हूँ तो उसके mid के साथ इसका end point में जोड़ दिया अब जब इसको move करोगे तो आगे भी जहां भी move करोगे तो यह बिलकुल mid से ही move होगा देख सकते हैं तो यह आपके पर चोटे कुछ इसके function होते है second one आपके पास आजाता है iska क्या function होता है कि यह आप for example में पास यह जो line है इसको में चाहता हूँ बिलकुल इसके बिलकुल यहाँ पर इसके बराबर यहाँ पर एक word line आजाए इसके लिए मैं यहाँ से क्लिक करूँगा first object कुछ लग करता हूँ second दूस लग करता हूँ देखिए यह आपस एक line यह आगी और दूसरी लाइन आपस यह आगी यह अलग लग दो line है लेकिन आपस में बिलकुल इस तरह straight line की तरह बिलकुल सीधी straight line की तरह आपस में adjust हो चुकिए control Z प्रस करता हूँ next पर इस अपल circle है यहाँ पर एक में परस यहाँ पर यह एक circle है और एक में परस यहाँ पर यह वाला जो है तो circle है अब यह दोने जो circle है में परस मैं चाहता हूँ आपके यह वाला जो है यह इसके बीच में adjust हो जाए उसके लिए मैं इसको click करता हूँ first point और second को select करता हूँ देखें यह आपस में क्या हो कि बिल्कुल adjust हो चले है किसी दर अगर r को तो r को भी आप इसी दर adjust कर सकते हैं दूसरे के अंदर इनको lock करना चाहने तो आपके यहां पर click करके इनको lock कर सकते हूँ आप चाहते हैं कि आपस में जाटो parallel लाइन चले जैसे कि में यहां पर यह मिलेबस line है यह लाइन आपस पे पैरलल में नहीं है तो अब चाहते हूं यह दो आपस पैरलल में चलें तो उसके लिए आप यहाँ पे पिलिक करें पैरलल अप्चिन को फर्स्ट और सेकंड दौूंगए तो देखें यह पिलिक कल पैरलल के अगर करें विल्कुल क्या है इप करके देखिं विल्कुल क्या है रखें या पैरलल है अच्योल को जब और एक कना आपके मूव करूंगा धृएं मूव और दोस्री लाइन पजिक के पैरलल मूव और परिंदे सकते हुआ हो तो उसके लिए हम से पर्पेंड्र बिक करता हूं कि फर्स्ट लाइन को से लिक लए करता हूं पर knocked ही आप डिदे बीसिता आप सकते हैं है तर आप चाहते हैं पिर कि लाइन है नड़्ापस आजाता है जी, होरीजल लिए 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 पोड़कर लिटा अदेए यह से हैं कि यह और एक सब्ला करता मैं जाद हूरum । इसके टैंजेन की साथ क्या तो मैं आप पस के टैंजेंट सेथ्मूव हो रही है जाहाँ मूव करेंखेंगे त्दैंजेंट के विभी साथ साथ मूव होती रही कि इसी तरह आपके पसUNDखियांपे स्मूथ का ऑप्षिन स्मूथ बिसे के ली जो उता है यह SP line होती है उसके साथ होता है जैसे कि मैं यहाँ पे SP enter करता हूँ SPL enter करता हूँ कि दो आपस में SPL line जो होती है उनको आप smooth एक दूसरी के साथ अट्रेज करना चाहरे है जोनना चाहरे है smoothly तो आप यहाँ से जोड सकते है अब मेरे पस यहाँ पे SPL line है अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ smooth पे first line के end point को स्लेक कर लिता हूँ और दूसरी line के end point को स्लेक करता हूँ देखिए आपस में क्या होगे smoothly दूसरी साथ की होगे जुड़ गी है फिर बजातों आपको में क्लिक करता हूँ यहाँ पे first object उसलेक कर लें दूसरी object उसलेक कर लें देखिए क्या होगे आपस में जोड़ गी है इस तरह smoothly उसले आपस यहाँ पे आजाता है symmetric यहाँ पे आपस view आजाता है इसमें क्या होता है यह तीन लाइन है आपको स्वा इसमें पर इसमें क्लिक करें first line second line यह दोनों लाइन क्लिक करें तो देखिए बिलकुल वो इसी एंगल में एक दूसरे के perpendicular यहाँ पे आखिए next one option है जो मैं चापतों कि आपर पस यह जो लाइन है जैसे के यह जो लाइन है इसका size क्या है बहुत ज़्यादा चोटा size है तो मैं चापतों यह दोनों लाइन आपस में क्या हो जाए बराबर हो जाए एक जैसी हो जाए दोनों का size बिल्कुल एक जैसा हो जाए उसके लिए आप यहाँ पस पे click करें तो यह equal हो जाएंगे आपस में equal हो जाएंगे देखें बिल्कुल आप यहाँ पे देखें तो इनमें आपस सारे के सारी जो option है यहाँ आपस show हो रहे गासी किसी हों है शमूद का यहाँ पर देखें तो यह आप यहाँ गया जाएंगे तो इनकोgrandर आप sacrifice करना हो जाते हो जाएंगे यहाँ से हाइड हो जाएंगे शवाल पे click करेंगे सारे के सारी शवाख ओ जाएंगे और show है पे click करके जिस object को स्लिक करेंगे उसको अगर show है तो वो hide हो जाएगा और अगर hide है तो वो show हो जाएगा देख सकते हैं show है, इसको hide कर दे इसको हमिसले करता हूं अब यह show है, इसको भी hide कर लेता हूं तो आप hide कर सकते हैं इस show यहाँ पर कर सकते हैं तो यह था आपस Geometric का Option, तो अमीद है आपको यहां पर समझाया होगा, इम्छाला नेक्स लेसे में हम Dimension के उपर काम करेंगे, तब तक अपना बहुत सरा ख्यार लेखेगा, अपने द्वाव में याद लेखेगा, खुदा हाफिस, अपना बहुत सरा ख्यार लेखेगा,